हेलो फ्रेंज वेलकम बैक आवर चैनल आप सभी का आपके अपने चैनल पर स्वाधुत है बच्चों ने रिक्वेस्ट की कि माम जो एडबल एस के अंदर जो विकिन सी आई है उसके अंदर कम्प्यूटर साइंस का जो है प्रीविएस यह कोशन पेपर डिसकस करवादू कि प कि माम 2022 के अंदर एक जॉब ले सके जिससे हमारा सलेक्शन जो है वो दो सो पर्दीशा तक पक्का हो सके कि अगर मुझे जॉब लेनी है तो मुझे यह चीजे जो है सीरियस तरीके से करनी पड़ेनी तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट तो सबसे पहले आप सभी को प आपकी यह चाहर तो भी जाओ अगर आपको सेलेक्शन लेना है क्योंकि आपको तो एक ही पोश्ट का सेलेक्शन लेना है वह आपके लिए इनफ तो बिल्कुल भर दीजिए यह मत सूचिये कि आप बहुत ही कम है इतने में क्या होगा अगर आप यह सोच सोच के वेकिंसी को छोड़ेंगे तो फिर सेलेक्शन नहीं होगा क्योंकि वहीं वेकिंसी तो आपको ऐसे ही देखने को मिलेंगी ठीक है अब इसका डिटेल में एक्जाम पैटरल देखेंगे आपका डिटेल में जैसे में करवा चुती हूं स्किल टेस्ट पर स्पेशली बात करेंगे और प्रीविएस यह कोशन पेपर पर बात करेंगे तांकि आपका सेलेक्शन हो सकी ठीक है तो चलिए वहीं स्टार्ट करते हैं कि आपके पास गोल्डन चांस है कि भाई आप भर सकते हो क्योंकि लाजड़ अभी गई नहीं है लाजड़ अभी आपकी है तो अगर आप अपन रस्टर है तो वह तैइस मई से आपके फॉर्म स्टार्ट हो गए थैं बारा जून आपकी लाजड़ डेट है तो जो बचा इंट्रस्टेट है वह फोन डाल सकता है अगर एक्जामिनेशन की बार करें कि भाई आपका एक्जाम कब होगा तो भाई जो आपका एडवली ऐसे जैसे केवस का फास्ट होता है एक्जाम नोटिफिकेशन आने पाद ऐसे इनका पी फास्ट है जो है बहुत से जॉब लेना के फाइव तो शिक्स मंत में आपके पास जो है पचास से साथ हजार की नोकरी हो तो अपनी दो जो है दो महीनों को इस तरीके से इंटिलाइस करो सारी दुनिया को भूल जाओ सब कुछ बूल जाओ बस सो याद रखो एक नोकरी जो कि आपको इसी साल चाहिए ठीक है अब जो इसका एक्जाम है वो जुलाई या फिर अगस्त में हो सकता है तो ग्रे कहने की बात है कि आपके पास डेट से तो महीने का टाइम है तो भई अब फीस की बात करने जर्नल ऑबीसी और EWS का टेकरी के लिए 750 रुपीज फीस है और जो आपके SC है, ST है, PWD है, ES अगर आप जो है अगर आप जो है तो फॉर्म बिल्कुल डाले क्योंकि भई आपके लिए कोई भी फीस नहीं है तो बाकी एक्जाम दो देखें देखें सेलेक्शन होना ना होना रिक बात की बात है कोशिश तो करो है न ओके अब देखो कंप्यूटर साइंस की LGBT क्राइड बात पर लिएकंए बता चुकि हुंकर पीजे टी के अंधर चार पॉस्ट है एं तीजे एक अंदर आपकी दस टोस्ट है ठाक है अब पीजे टी के अंधर बात करूं तो आपका में में खहना चाहिए यूणिवर्सी फ़िफटी परसेंट मार्क होने चाहिए तक है यह यह तो यहां पर आपने देखा होगा वैसे तो अगर अधर पोस्ट की बात करें तो सब्सक्राइब के लिए चीज़े नहीं है तो 50% मार्क्स आपकी होने चाहिए अगर आपने यह रख है तो भी आप अलेजिबल है या फिर आपने दी लेवल का दो इन्फॉर्मिशन एड कामिनिकेशन टेकनोलोजी विज एडलिस 50% मार्क्स तो भी आप अलेजिबल है तो प्रवाद के लिए तो प्रवाद के लिए तो फिर आपने बीटेक किया हुआ है तो 50% मार्क्स ओने चाहिए अगर आपकी है तो बिना सोचे फर्म घर देजे भाई परमानेट रेकिंसी रोज रोज नहीं आती है ठीक है अब अगर पेपर पैटरिं की बात तुरूँ पेप अगर जो आपका दे रखा है उसमें आपका रीजनिंग दे रखा है दस मार्क्स का ठीक है आपका जो है मार्स दे रखा है जिसको आप नुमारिकल अबिलिटी बोलते हो ठीक है यह यह भी 10 मार्क्स अब टीजिंग एप्टिटूड की बात करें तो यह 20 और आपके अगर कोई लांग्वेज नहीं पूची करें ना हिंदी और ना हिंग्लिश लेकिन अगर हम पिछले साल के पेपर्स की बात करें तो पिछले साल के पेपर्स में जर्नल हिंदी और जर्नल के इंग्लिश के कोशन भी आये थे ठीक है तो आप इस चीज को इग्मार नहीं कर सकते हैं तो हलकी फुल के आप हिंदी और इंगलिश को भी देख कर जाएं ताकि जो है अगर एक्जाम में कुशन आए तो आप उनको कर पाओ ठीक है लेकिन पूरी पूरी पॉरी पॉरी पॉसिब्रिटी है जो आपका सब्जिक्ट है वो कम से कम पचास नंबर का तो आएगा ही तो भी आपका सेलेक्शन होने के पूरे पूरे चांसे है ठीक है तो अब अभी आपको फोकस करना इंडेर से दो महिनों में अब आपको जो है अपने सब्जिक्ट पे फोकस करना है क्योंकि अगर आपको एक्जाम क्वालिफाइद है अभी हाँ पर इसके पैटन की बात लोगी ठीक है तो एकसो पचास मिनट में आपको 100 कोशन अपने तो माथ में आप समच सकते हो कि करने के लिए आपको कापी अचा टाइम है तो जिन बच्चों की स्पीर कम है वो भी अराम से अलेको करके को कोशन को कर सकते हैं ठीक है नेगेटिंग मार्गिंग नहीं है और जो है 100 question होंगे 100 number के होंगे इसमें अगर आपको जो है ये exam qualify करना है तो 60% number लेने हैं तो जिन पर 60% number आजाएंगे आप समझ लो कि भाया आप जो है next level के लिए आपका जो है आपने एक cd जो है वो यहाँ पर clear कर ली है यानि कि कहने का मतलब यह है कि यह exam qualify है एक तरीके से आप बोल सकते हो कि यह exam qualify करने के बाद आपको short list किया जाएगा किसके लिए skill test के लिए ठीक है तो इसमें जो है अगर आप 60% ले लेते हो तो आपका पहला जो step है वो clear हो जाएगा और आप skill test के लिए जो है वो पहुंच जाओगे समझ में आई बात समझ में आई भई ठीक है तो पुल मिल आके यहां पर आपको अपने subject पर बहुत अच्छी से focus करना है अगर आप अपने subject पर बहुत अच्छी से focus कर लेते हो तो आगे के level जो है क्योंकि एक level पार हो जाता है क्योंकि पहला ही तो level जरूरी है मतलब यह नहीं हो आपको skill test के लिए कैसे तो यह जरूरी है तो यह सारी किसे आपको करनी है उसके बाद जो है यह जो आपने जब exam qualify कर लिया उसके बाद आपका skill test होगा short list बनेगी merit based पर 60% से अब जो है वह इस तरीके से list ली जाएगी ठीक है और फिर जो है उनको skill test के लिए बुलाया जाएगा ठीक है अब यहां पर जो है बच्चों को बुलाया जाएगा ठीक है कितने बच्चों को डेड़ गुना तो एक तरीके से अगर 10 वेकिंसी है तो उनके लिए 15 बच्चों को ठीक है तो इस तरीके से जो है यहां पर mention है तो आप देख सकते हो कि भई एक तो बच्चे और यह जो वेकिंसी है यह जो आपक पड़ते हैं तो इस जो स्कूल जाएगा पर आपके इंग्लिश वेकिंसी होनी चाहिए नेक्स जो आपका लेवल है यानि कि आपका स्किल टेस्ट है वहां पर जो है आपको आपके कम्यूनिकेशन स्किल्स काफी हो अच्छी होनी चाहिए मतलब आपको जो पेपर है वो कोई भी टॉपिक आपको दे दिया जाएगा और कहा जाएगा कि आप चाफा कि दिखा हो यानि की कहनी का मतलब यह है कि वहां पर आपकी टिचिश enacted स्किल्स को देखाजा जाएगा वहां बच्चों को किस तरीके से पढ़ एको किस तरीकेसे सबढयारे हो उनके साथ मिसी त प्लेश आपको पढ़ाना आना चाहिए आपकोई बचाई सारी चीजों से घबराएगा नहीं अगर आप सीरियस है तो यह चीजे आप कर सकते हो इंटर्व्यू के त्यारी आप अपना जिसे आपका साबजेक्ट है तो आप सारी चीजे पढ़के जा सकते हो ठीक है तो इसा कि अपको बच्चों को डाउट था चीजे आपको वहां पर जाके पढ़ाना पड़ेगा जैसे के इस इंटर्व्यू वगरा में भी सेंग आपको वहां पर पढ़ाना है और अगर आपका वहां पर अच्छे से आप अपना पर्पॉन्मेंस दें पाते हो तो आप समझ लो कि आपका सेलेक्शन हो गया और आपकी जोईनिंग जो है वो कंफर्म है कि भई स्टार्टिंग में ही तरी इस की स्टार्टिंग में हो जाएगी तो आप देख लो आपके पास जो है पांसे छे महीने बाद पाचास से साथ हजार की नोक्री के हगदार हो जाओगे अब हम बात आपका सिर самых computer science पोर्षन यहां जिस्में पाचाास कुशन आपके यह हुए हैु ऐसे कितने कुशन आए हुए पचास कुशन आए हुए ता PGT का पेपर है यह जिसमें आपको 950 कुछन है वैसे आपको फुल 100 मार्क से पेपर आएगा हम यहाँ पर बात कर रहे हैं PGT कंप्यूटर साइंस की तो यहाँ पर आप देख सकतो सबसे पहला कुछन है आपका यहाँ दिजितल का डिजिटल एलेक्रोणिक का कुछन है फिल फिल फिलो के लिए रिटास्टोर करता है यह इसके बाद देखो विच गीट यहाँ रिप्ट तेबल मेंशन ब्लो इंडिकेट जो यह वाला जो जो है यह कौंसा जो है वह आपका गेट फिल फिल फिलेटास्टो यानि कि सेम आउट्पुट पे आपको मतलब क्या मिल रही है आउट्पुट क्या मिल रही है जीरो तो यह बहुत होता है दोनों ही कोशन काभी असान है इस पेपर को मैं डिटेल में एक्स्पेंट कराऊंगे डूंट वरी अभी सिरफ मैं आपको एक नॉर्मल बताया हूं कि क इसके बाद या आपका नॉर्मल बेसिक कोशन है पुब्लिक की एंक्रिप्शन इंवाल था यूज ऑफ कितनी की जो है इंट्रवल प्ट्वीन टाइम आप सुमिशन जो अब क्या कहलाता है ठीक है ऑपरेटिंग सिस्टम का कोशन है टेक्निक और रिमॉब इन एक्टिव प अउन परमूटेशन के जली जन एक्टिव एसे बास आपका इक्वीलनेट रिलेशन इस इस वेच चिक है एक्वीलनेट रिलेशन में क्या होते है आपका रिफ्लक्सिंश समेट्रिक और ट्रांसित तो बहुत ही असान चीज़ है विच देर एग्जिस इन एज बिटूरी पियर वर्टेस इस कॉल्ड चिक है ग्राफ इस ट्रीज इफ एड ओनली ग्राफ जो है वह अपका ट्रीक हो सक्ता है क्या हो समें कम्लीटली कनेक्टेड हो मिनीमली कनेक्टेड हो कंटेन अंसर्किट क्या आप सट्कें करेगा ठीक है तो यह जो कोशन्स है इस तरीके से आपका डेका सक्चर हो गया विजितल हो गया आपका सॉफ्ट इंजिनर का कोशन आया बेसिक फंडमेंटल में से कोशन आया ऑप्रेटिंग सिस्कम का कोशन डारेक्टेड ग्राफ तो आप यहां पर देख सक्तियों कि मार्च में से काफी पर तो ग्लासिफिकेशन ग्रामर यानि के टी ओसी के बेसिक कोशन यहां पर पूछए गई है तो आप लेवल को असान नहीं समझ सकते पेपर अच्छा कासा आएगा और मैं आपको बताव दू पेपर जो करवाएगा वह आपका NTA करवाएगा तो विच अच्छा तो यहां पर जो बेसिक चीज है अगर मैं कहूं हूं तो डेडा स्क्टर कम्यूटर नेटवर्क अपका ओप्रेटिंग सिस्टम तो यह जो अच्छा पासे हैं यहां से अच्छा आया है बाके आगे भी देखते हैं अगें मैंक अड्रेस नेटवर्क प्रोटोकोल इस फोर रिमोर्ट टर्मिनल कनेक्शन विच और फॉल इंटवर्क उसे सब्लीश सिक्योर चानल ऑन दा इंटरनेट फिर आइपी अड्रेस कौनसी क्लास का है यह फिर आइपीवी 6 किपना होगा विच और फॉल इंटरनिक मेल सर्विस फ्रॉम सर्वर टू मेल क्लाइंस टिक हैं सॉफ्ट इंजिनेरिंग डवलप्मेंट एसारेस एसारेस की फुल फॉर्म आई है विच और फॉल इंग ब्लू रफॉर्ट रिमेनिं क्शूर में इटेल में एक्स्वेयं करांओंगे डोंट वरिए पेपर अपने एक्स्वेयं कर्या पेपर अपने इनस ट्राइस यह अगा फिर मेरन दिखा रहों से पियारिक जो आइए आप मैंच और सी फb तो कौन सा जो हम क्या यूज करेंगे तो एक तरीके से देखा जाए तो यहां पे जो पेपर है वो बहुत जदा असान भी आप नहीं कह सकते हैं तो आपको जो जो अच्छे अच्छे सब्जेक्शन का बेसिक बहुत अच्छे से ख्लियर होना चाहिए ठीक है फिर एवरी नौन की एट्रिब्यूट फंक्शनल उसस्टेम और उसक्शे अच्छे सरण तो यहां पारेटिंग जो प्रॉच्छन प्रॉच्छन आपका जो है वापका रविजर्यूटं थाइ स्टाउल के लिए खितन का यहां फिर वार्पेज डॉच्छनिंग रमर प्रॉच्छ साओ जो आपका जो है ने परेगीगा साथ अपरेटिंग सिस्टम यूनिक्स लाइनिक्स के एक कोशन आपका डेटा स्ट्ट्चर टी ओसी के दो कोशन मांच के इच्छे कासे कोशन डिस्क्रीड जो है डिस्क्रीड मांच होई गया डिजिटल के दो या तीन कोशन जो की बहुत ही असान थे आपका डीवीज्ट में इसक्यूवल के और कंप्यूटर निट्वर्क के है ना तो यह पुल मिलाखे जो मेन इन सबजेक्ट हैं जो आप पढ़ते हो वहां से कोशन आया है तो कहने की बात इहां कि इतना मुश्किल भी नहीं है क्योंकि आप क्यारी करते आ रहे हो तो इतना और पेपर आपको बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है 60% मार्च लेने के लिए तो अगर आप रेड़ी है एक्जाम बहुत पेपर फिल्न कीज़ेगा और आपके सारे डाउट्स क्लायर होगे होगे पेपर आपको तलेगर मिल जाएगा तो हां ननीकिया है अंसक्लास को सभी आप यह तील्म से आप अपने डाउट्स पूछिए और फिर मिलेंगे ऐसी नेक्स्ट वडियो में आपके डाउट्स आपकी सारी चीज़ों को लेकर तब तक लिए बाबाय टेक क्यार थैंक यू